नमुश्कार में हुप्रिया आज है दो सेतंबर खबरों के तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर गैस के ताम में हुई बढ़ोती आज से पंच्छाय चनाफ के पहले चरन का नामांकन होगा शुरू बिहार में सरक्त और घटनाव को रोकने के लिए बनेगा यह खास प्लान बार्ट के कारण वैश्वाली के एतिहासिक धरोहर पर मनवराने लगा खत्रा बिहार के साथ एनेच की देखरेख अबनी जी एजेंसीस के हाथ अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी ख़बरों की और विस्तार से आंध्रप्रदेश Eastern Power Distribution Company Limited ने निकाली रिख सिया आंध्रप्रदेश Eastern Power Distribution Company ने Energy Assistant Junior Lineman Grade 2 के पदो पर आवेदन की मांग की है इन पदों के लिए अगर हम Vacancies की बात करें तो कुल मिला कर 398 पद जारी किये गए हैं इसके साथ ही अगर हम सेक्ष्ट्री क्योगिता की बात करें तो अभिर्थियों का दसवी पास होना ITI Electrical Wireman Trade में या इसके समकश्य कोई डिग्री होना आनिवार है इसके साथ ही आप इन पदों से जूरी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए यू आरिल से ज़ा कर ले सकते हैं गयास के दाम में हुई बढ़ोत्री बिहार समय देश के अलग-अलग राज़ियों में एक बार फिर से रसोई गयास सेलेंडर की कीमतों में बढ़ोत्री कर दी गई है आपको ये भी बता दे कि इससे पहले 14.2 kg वाले घरेलो गयास सेलेंडर की कीमत राजधानी पटना में 958 रुपए थी तो वहीं अब बढ़कर 980 रुपे हो गई है आपको बता दे कि पहले ये ग्यास सिलिनडर 353.50 में लोता था जो की बढ़कर 362.50 का हो गया है ग्यास के दाव में बढ़ोतरी होने से इसका असर लोगों की जे पर देखने को मिलने वाला है आज से पंचाय चुनाव के पहले चुनाव का नामांकन होगा शुरू और संजॉली, कुद्रा, बेला गंच और खिजर सराई, गोविंदपुर, और अंगाबाद, काको, सोनभदर बंची, सूरेपुर, तारपुर, सिकंद्रा, धोरया प्रखंड में मतदान होने वाला है आज बिहारी बहुत रे स्पेशल में हम बात करेंगे नरेंद्र ज्वा की नरेंद्र ज्वा का जन्म आज़ी के दिन बिहार की राजधानी पटना में साल 1962 को हुआ था नरेंद्र ज्वा एक भारती अभिनेता थे जहां बॉलिवूड प्रडक्शन में अपने काम के लिए जाने जाते हैं उनकी सबसे प्रसिद्व फिल्में हैदर, रईस, घायल, वन्स अगैन, हमारी अधूरी कहानी, मोहन जुदारो, शोरगुल, माई फादर इकबाल, फोर्स टू, काबल, दोहजार सोलह और दूरदर्शन की शांती है, वो आखरी बार आक्शन फिल्म रेस तीन में दिखाई दिये थे, 14 मार्स 2018 को दिल का दोरा पढ़ने के बाद श्वाकी नासिक में उनके फार्म हाउस में जान चले गई थी, वो 54 वर्ष के थे अब बजशावली और स्वगोशना के समरपन का काम हुआ आसान राजस विभाग के तरफ से साज़ा की गई जानकारी के दुस्तार बिहार में वन्शावली और स्वगोशना के समर्पन का काम घर बैठे बैठे होने वाला है जिसके तहद रईयत अबासानी से घर बैठे बैठे इसके लिए अपलाई कर सकते हैं हालाके जोरान उन्हें अपने कागजात का PDF बनाना होगा ग्यात हो पहले रईयतों को अपने स्वामित वाली धारिद भूमी के बारे में एक फॉर्म भर कर अपने मौजा से समंधित शिवर में जाकर जमा करना होता था कई बार प्रपत्र के खो जाने का खत्रा भी पैदा हो जाता था हालाके अब इन सभी समस्याओं से आमजन जीवन को छुटकारा मल दूगया बिहार बोड ने फिर बढ़ा दी इंटर में परिक्षा फॉर्म भरने की तारिक शात्रों की सहुलियोत को ध्यान में रखते वे बिहार बोड ने इंटर और मात्रिक में नामांकन की तारीक को एक बार फिर बढ़ा दिया है जिसके तहट अब इच्छुक और पात्र शात्र तीन सितमबर तक परिक्षा फॉर्म भर सकते हैं ध्यान रहे परिक्षारती अपने सिक्षन संस्थान के प्रधान के माध्यम से अपने सभी विश्यों की परिक्षा में शामिल होने के लिए ओन्नाइन फॉर्म भरेंगे साथी रजिस्ट्रेशन में सुधार भी 3 सितमबर तक करवा सकते हैं इसके साथ ही बोड ने कहा है कि इस परिक्षा में पुर्व वर्ती असफल स्टूडिन भी शामिल हो सकते हैं इंटर और मैट्रिक साल 2020 और 21 के सुचिकृत स्टूडिन्ज इंटर और मैट्रिक 2022 की परिक्षा में पुर्वर्ती कोटी के रूप में शामिल होने के लिए माने होंगे पट्णा हाई कोट ने समवधा स्वास्थकर्मियों की मांग को लेकर सरकार को दिया निर्देश पटना हाई कोट ने राजु में समवधा पर काम कर रहे स्वास्तकर्मियों की मांग के समंध में श्रिवानी कौशिक और अन्य की जनहत याचिका पर चीफ जस्स संजेकरोल की खंड़पीट ने सुनवाई करते हुए राजु सरकार को चार सपता के अंदर निर्णे लेने का अदेश चारी कर दिया है इसके साथ ही कोट ने अपने अदेश में साफ कहा है कि रजु के मुख्यपसाचिफ को समंधित अधिकारियों की बैठक बुला कर समवधा कर्मियों की मांग पर निर्णे लेना होगा साथ ही पिछली सुनवाई करते हुए कोट ने ESIC मेडिकल कॉल शुरू होगी वैशाली और बोध गया के लिए दो-दो इलेक्ट्रिक बसे यात्रिगन कृप्या ध्यान दे अगर आप भी वैशाली और बोध गया जाने की सोच रहे हैं तो आपके लिए ये खबर कुछ खास है क्योंकि वैशाली और बोध गया के लिए दो-दो इलेक्ट वही राजगीर रूट पर भी दो नई इलेक्ट्रिक बसों का परिचारन होगा जो राजगीर होते वे बोध गया जाएगी जिसके भाद इस रूट पर भी बसों की संख्या चार हो जाएगी इसके साथ ही बिहार में जल्दी बध्यरात्री बसों की सेवा भी शुरू होने वाली है जो बारह बजे तक चलेगी अब आईए जानते हैं कैसा रहेगा आपके जुले में मौसम का हाल आईएमडे पटना की तरफ से मिली जुआनकारी के नुसार उत्तर पस्चिमी बिहार के जुले पुर्वी और पस्चिमी चमपारन सेवान सारन और गोपाल गंज जुले में आज अधिकतर जगों पर बारिश होने की संभावना है वही उत्तर मध्य बिहार के जुले सीता मढ़ी, मधुबनी, मुजफरपुर, दर्भंगा, वैशाली, शिवहर और समस्तिपुर में भी कुछ जगों पर बारिश होने का अनुमान है उत्तर पुर्फ बिहार के जुले सुपॉल, अरर्या, किशनगंच, मध्यपुरा, सहरसा और पूर्णिया जुले के अधिकांज जगों पर आज बारिश का अनुमान जताए गया है इसके साथ ही अन्य जगों पर भी आंशिक रूप से बादल चाहे रहने की उमीद है वहीं दक्षिन पश्रिम बिहार के जुले, बकसर, भोजपुर, रोहतास, भबुगा और अंगाबाद, जुहानाबाद और अर्वल में आज कुछ ही जगों पर बारिश की संभावना है दक्षिन मध्य बिहार के जुले, पटना, गया, नारंदा, शेकपुरा, नवादा, बेगु सराई और लखी सराई जुले के कुछ स्थानों पर आज हलकी बारिश का अनुमान है वहीं अन्य जगों पर आंशिक रूप से बादल चाहे रहेंगे वहीं दक्षिन पूर्फ बिहार के जुले, कटिहार, भागलपूर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगडिया के जुले में कुछ सानों पर बारिश होने की उमीद चुताई गई है सिक्षाप नियोजन के लिए 17 सितंबर तक लिए जाएंगे आवेदन बिहार में मादमिक और उच्छे मादमिक अभियर्थियों के लिए एहम सूशना सिक्षा वभाग छटे चरन में अब 32,714 पदों के लिए आवेदन मांग रही है पहले रिख्थियों की कुल संख्यात 30,020 थी जिसमें करीब 2,000 पदों की बढ़ोतरी की गई है जिसके तेह तब अभियर्थियों के पास 17 सितंबर तकी तारीख है हालाकि इस प्रक्रिया से वैसे सिक्षकों को बाहर रखा गया है जिन्होंने अपना आवेदन पहले ही जमा कर दिया है 493 नए अफसर बीते दिन राजस्वे एवं भूमी सुधार विभाग को बड़ी संख्या में नए अधिकारी मिल गया है बिहार लोग सेवा आयूक की तरफ से मिली जुआनकारी के नुसार 64-वी संयुक्त परिक्षा के आधार पर बिहार राजस्वे सेवा के लिए 493 अभियर्थियों का चयन हो गया है अब सफल अभियर्थियों के प्रमान पत्र की जुआच विभाग जल्धी करेगा आधिकारिक जुआनकारी के नुसार राजस्वेवं भूमी सुधार विभाग 21 सितंबर से 24 सितंबर तक दो पारियों में शुस्त्री नगर स्थित सर्वे प्रसेक्षन संस्थान में सत्यापन का काम करेगा जुसके बाद अब राजस्वेवं सेवा के 493 नए सफल कैंडिडेट के आने से विभाग में अधिकारियों की कमी पूरी हो जाएगी और काम भी सुचारू ठंग से किया जा सकेगा बिहार में सरक दुरघटनाओं को रोकने के लिए बनेगा यह खास प्लान बिहार में सरक दुरघटनाओं को रोकने के लिए बिहार सरकार एक खास प्लान के साथ काम करने वाली है सबसे खास बात ये होगी कि foot over bridge के निर्मान में उन एलाकों को प्राथ मिक्ता दी जाएगी जहां सरक पैदल पार करने के क्रम में सरक दुर घटनाए हो रही है ऐसे स्थानों को चिनहित कर भविशे में लोगों को परिशानी ना हो इसके लिए मौझूदा वितिय वर्ष में ही FOB यानि के foot over bridge बनाने की शुरवात कर दी जाएगी साइंस सिटी का निरिक्षन करने पहुचे मंतरी सुमित कुमार सिंग एपेजे अबदुलकलाम साइंस सिटी के निर्मान कारे का जयजाले ने बीते दिन राजु के विज्ञान और प्रद्योगी की मंतरे सुमित कुमार सिंग पहुचे जहां पहुचकर उन्हाने अपनी प्रदिक्रिया दी जिसके तहत उन्हाने कहा कि यह राजु के भविश्य दर्शी माननीय मुख्यमंत्री जी की परिकलपना का साकार स्वरूप है यह साइंस सिटी पुरे देश में अनूठा होगा इस साइंस सिटी का उदेश है कि बिहार की आवाम में वेग्यानिक दृष्टिकोन का प्रसार और बिहार के वेग्यानिक धरोहर का संग्रक्षन हो ग्यात हो इसको बनाने में सरकार 640 करूर रुपे खर्च कर रही है इसके साइंस साइंस सिटी 22 एकर में 37,000 वर्ग मीटर में बनाए जा रहा है बिहार प्रशासनिक सेवा के 20 अधिकारी पटनास महारनाले में प्रतिनियुक्त संगलोग सेवा आयोग द्वारा 20 सितंबर को EPFO में अकाउंट आफिसर की परिक्षा प्रस्तावित है जिसको ध्यान में रखते वेही बीते दिन बिहार प्रशासनिक सेवा के 20 अधिकारीों को पटनास महारनाले में प्रतिनियुक्त खर दिया गया है जिसके बाद अप्रतिनियुक्त हुए सभी 20 अधिकारी 3 सितंबर को पटनास महारनाले में ब्रीफिंग कारिक्रम में समिलित होंगे इसके साथ ही DM के निर्देश पर काम करेंगे परिक्षा खत्म होने के बाद सभी 20 अफसर पुराने जगे पर लोट जाएंगे विहार के साथ NH की देख रे खब नीजी एजेंसीज के हाथ हाली में केंद्रे वित्तबंतरी निर्मला सीतारमन ने PPP मॉडल पर नैश्टंल हाइवे को नीजी हाथों में सोपने की खोशना कि थी जिसमें विहार के साथ हाइवे को भी शामिल किया गया था जिसमें खगडिया पुर्निया 70 किलोमीटर, मुकामा मुंगेर 79 किलोमीटर, मुजफरपुर सोनवर्शा 142 किलोमीटर, पुर्निया दालकोला 36 किलोमीटर, हाजीपुर मुजफरपुर 49 किलोमीटर, कोटवा महसी मुजफरपुर 80 किलोमीटर, बाराचटी गुरहर 80 किलोमीटर नाशनल हाईवे की देखरे खबनीजी एजिंसीज करने वाली है इसके तहट लगभग 516 किलोमीटर की लंबाई में नाशनल हाईवे को 2023 तक नीजी हाथों में स्वापा जाएगा ध्यान रहे किन सरकों का नर्मान नहीं होना है या सरक तीन साल के लिए दी जाएगी इसमें ट्राफिक के अनुसार सरकों का समयसे में परच्वारी करन सहीद मेंटेनिंस किया जाएगा बाण के कारण वैशाली के एतिहासिक धरोहर पर मंदराने लगा खत्रा बिहार के कई जुले वरतुमान समय में बाण के चुपेट में है जिसकी कारण आमजन जीवन पूरी तरीके से अस्तवियस है इसी बीच अब बाण की कारण एतिहासिक धरोहर पर भी खत्रामन रुआने लगा है जिसमें बैशाली के कई पुरा तत्विक स्थलों का नाम शामिल है मई भगवान बुद्ध का अस्तिय वशेश स्थल भी कई महीने से जल जमाग में डूप गया है हैरानी की बात यह है कि इस पवित्र स्थल के रेलिक स्थूप से जल निकासी के लिए अभी तक कोई इंतजाम नहीं किया गया है इस एतिहासिक स्थल की दुर्दशा पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है और यहां पहुशने वाले देशी विदेशी परेटकों को निराफशा हो रही है इसके साथ ही बाढ़ के कारण अभी शेक पश्पगर्नी, शांती स्थूप समित अशोक स्थम और भगना वशेशों की हालत भी खराब है पंचाय चुनाव में सीरपेफ जवानों की नहीं होगी तैनाती जिसके तहट बिहार में होने वाले पंचाय चुनाव के दोरान केंद्रिया सुरक्षा बलू की तैनाती नहीं होगी राजुनिर्वाचुनायोग ने राजु के अपने सुरक्षा बल के सहारे पंचाय चुनाव कराने का निर्ने लिया है जुसके बाद अब आगामी पंचाय चुनाफ के दोरान सभी जुलों में जुला पुलीस बल, बिहार, सैने पुलिस और होमगाट के जवानों की तैनाती की जाएगी इनमें सोशरस्त्र और लाठी बल के जवानों की तैनाती विभिन जगों पर की जाएगी चलन दस्ते में शामिल पुलिस के जवान भी पंचाय चुनाफ पर नज़र रखेंगे इको टूरिजम से संबंधित प्रस्तुति करन मुख्यमंतरी के सामने हुआ पेश बीते दर मुख्यमंतरी नितीश कुमार के समक्ष परियावरन बन एवम जलवायू परिवर्तन विभाग ने वीडियो कॉन्फरिंसिंग के माध्यम से एको टूरिजम पॉलिसी से संबंधित प्रस्तुति करन दिया जिसके तहर परियावरन वन एवं जलवायू परिवर्तन विभाग के प्रधान सचेव श्रीदीपक कुमार सिंग ने एको टूरिजम पॉलिसी से संबंधित प्रस्तुतिकरन में एको टूरिजम को बढ़ावा देने को लेकर विस्तरत जानकारी दी उन्हाने एको टूरिजम इंप्लिमेंटेशन स्ट्राटोजी आधी के संबंध में जानकारी दी है वहें इस दोरान सियम नितीश ने अपना बयान जारी करते वे कहा कि प्रकृति से सामंज से रखते वे परिटन को बढ़ावा देना है इस बात का ध्यान रखना है कि प्रकृति को किसी तहरे से कोई नुकसान ना हो एको टूरिजम के विकास से राज्य में आने वाले परिटिकों की संख्या तो बढ़ेगी साथ ही स्थानिय लोगों की आमदनी भी बढ़ेगी इसके साथ ही एको टूरिजम का प्रबंधन और मिंटेनिंस वभा के तरफ से किया जाएगा तेजस्वी आदब ने सरकार की 19 लाख नौकरियों के दावे को बताया खोखला बिहार वधान सभाज चुनाफ की दौरान बिहार सरकार ने बिहार में सरकार बनने के साथ ही अगले 5 साल में 19 लाख नौकरी देने का वादा किया था हाला कि अपने इस वादे को अमली जामा पहनाने में बिहार सरकार कोई खास सफल नहीं हो पाई है जिसको लेकर यह अब विपक्ष निमों खोलना शिरू कर दिया है युबा विरोधी इंडिया सरकार 16 वर्षों में बेरोजगारी मिटाने और नौकरी देने वाली एक सुद्रिठ नीती भी नहीं बना पाई है नौकरी देना तो बहुत दूर की बात है अब ये नौकरी छीनने में लगे हुए चुराग पासवान आरा से 3 सितमबर को करेंगे आशिरवाद यातरा लोजपा के रास्ट्रिय ध्यक्ष और जमुई सांसत चुराग पासवान पूरे बिहार में जोरशोर से आशिरवाद यातरा कर रहे हैं और 3 सितंबर को बाबु वीर कुमर सिंग की धरती आरा से आशिरवाद यातरा की शिरवाद करेंगे लोचपा प्रवक्ता चंदन सिंग ने ETV भारत से खास बाचीत में इसकी जयानकारी दी और साथ ही ये भी बताए कि चराग पासवान को जनता का भरपूर प्यार और आशिरवाद लगातार मिल रहा है जेपी उनिवर्सिटी से बाहर हुई जेपी की विचारधारा जेपी उनिवर्सिटी की सिलबस से हाल ही में जैप्रकाश नारायन को बाहर कर दिया गया है कि मैंने जेप्रकाश जी के नाम पर अपनी कर्मभूमी छपरा में 30 साल पहले जेपी विश्विद्याले की स्थापना की थी अब उसी उनिवर्सिटी के सिलबस से संगी विहार सरकार तथा संगी मानसिक्ता के पदादिकारी महान समाजवादी नेता जेपी लोहिया के विचार हटा रहे है यह बरदाश से बाहर है सरकार तुरंत संग्यान ले भारत के इतिहास में आज की तारिक कई कार्णों से दर्ज अक्मर ने 1573 में गुजरात फतेह किया था अंग्रेजों ने 1798 में हैदराबाद के नजाम के साथ समझोता आज री के दिन किया जवाहलाल नहरू के उपसभापती में अंतरिम भारत सरकार का गठन 1944 में आज री के दिन हुआ था कन्या कुमारी में 1970 को विवेकानन्द समारक का उदखाटन आज री के दिन हुआ था भारतिय तैराक बुला चौधरी इंग्लेश चैनल 1999 में दो बार पार करने वाली प्रथम एश्याई महिला बनी थी कानपुर विश्वेद्याले के पुर्व कुलपती प्रफेसर बी एन अस्थाना को 2008 में उत्तर प्रदेश उच्छ सिक्षा विभाग की तरफ से सरस्वती सम्मान देने की घोशन आज री के दिन की गई थी भारती क्रिक्टर इशांथ शर्मा का जन्म 1988 को आज री के दिन हुआ था भारतीय मॉडल और अभिनेत्री उद्धा गोस्वामी का जन्म 1984 में आज री के दिन हुआ था भारत के प्रसिदे विद्वान, सहितकार और सिक्षा श्रास्री अमर्नाज ज्वा का निधन उन्न सो पच्पन में आज री का था आज चौथे टेस्ट मैच में इंग्लाइन के खिलाफ कुछ बदलाव के साथ उतर सकती है टीम इंडिया भारत बनाम इंग्लाइन के बीच वाज चौथा टेस्ट मैच खेला जाएगा जुसके बाद मैच को लेकर बीते दिन से लगातार कयास लगाये जा रहे हैं इसी बीच ऐसी खबरे आ रहे हैं कि आज भारतिय टीम कुछ बदलाव के साथ मैदान में उतर सकती है जिसके तेह थी हनुआ बिहारी के रिकॉर्ड को देखते वे उन्हें अजिंक की रहानी के जगह मैदान में उतारा जा सकता है अब तक वो प्लेइंग 11 से बाहरी रहे हैं इसके लावा इशान शर्मा की जगह पर श्रादुल ठाकुर को टीम में जगह दी जा सकती है क्योंकि इशान शर्मा ने तीसरे टेस्ट में खूब रन रुटाई थे इतना ही नहीं आज होने वाले मैच में जानकारो की माने तो अश्विन की भी बापसी हो सकती है इंग्लान के खिलाफ पहले तीन टेस्ट मैच में अश्विन की कमी देखने को मिली थी वाटसाप ने बंखिये लगभग 30 लाग से ज्यादा अकाउंट फेस्बुक के स्वामित वाले वाटसाप ने अपने आईटी डियम का अनुबालन शुरू कर दिया है कम्पनी ने पिछले मही ने अपनी पहली मासिक सुरक्षा रिपोर्ट प्रकाशृत की थी इस रिपोर्ट में वाटसाप ने खुलासा किया कि उसने 15 मई से 15 जून के बीच भारत में कम सी कम 2 मिलियन अकाउंट को बैन कर दिया है अब दूसरी रिपोर्ट आई है जुसके अनुसार वाटसाप ने 45 दिनों के भीतर भारत में 30 लाग से अधिक खातों पर प्रतिवन्ध लगा दिया है वाटसाप ने भारत में 16 जून से 31 जुलाई तक केवल 46 दिनों के भीतर 2027 खातों को बैन कर दिया है अब आई जाते हैं स्तराफब बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव अगर हम स्तराफब बाजार की बात करें तो सोने का भाव 1 सितंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 45,580 रुपे था वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 48,800 रुपे था इसके साथ ही अगर हम चान्दी की बात करें तो चान्दी का भाव प्रति के लोट 63,000 रुपे था इसके साथ ही राजधानी पट्ना में पेट्रोल की कीमत 104.2 रुपे प्रति लीटर और डीजल 95.52 रुपे प्रति लीटर था इसके लावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छी लगे हैं मगर समय के आभाव की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते आज के सवाल की और आ इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक और दबान ना भोलें धन्यवाद